यस डियर किड्स, आज हम चैप्टर नंबर सिक्स <clears throat> पेड़ हमारे साथी, इसका एक्सरसाइज का सेकंड पेज यानी पेज नंबर सेवेंटी फोर <clears throat> करेंगे। ठीक है, तो सही उत्तर का चुनाव कर खाली स्थान में लिखिए। देखिए ये आपको आ, क्या दिया हुआ है, खाली स्थान यानी रिक्त स्थान भरो, यानी एक सेंटेंस दिया हुआ है और उसमें एक ब्लैंक दिया हुआ है, रिक्त स्थान दिया हुआ है, और ये आपको तीन ऑप्शन दिए हैं। इन तीनों में से आपने सही को चुनना है और यहाँ लिखना है। ओके, जैसे यहाँ पर ये है, मौसी ने पेड़ के पास एक डैश जलाया। <clears throat> तो मौसी ने क्या जलाया था? मोमबत्ती जलाई थी, दिया जलाया था या बल्ब जलाया था? देखो पेड़ के पास बल्ब नहीं जला सकते, और आपको पता है कि दिया जलाया था तो आप यहाँ पर दिया लिख देंगे। नेक्स्ट है, पेड़ों से हमें ताजी <clears throat> डैश मिलती है, हवा, धूप, ठंडक। तो आपने चैप्टर में पढ़ा है पेड़ों से हमें ताजी हवा मिलती है। क्या मिलती है? ताजी हवा। तो आप यहाँ पर लिखेंगे हवा। ठीक है, नेक्स्ट, <clears throat> डैश में बाढ़ आ गई थी। बाढ़ किसमें आई थी? तालाब में, सागर में या नदी में? तो बाढ़ जो है किसमें आई थी? नदी में आई थी। तो आप यहाँ पर लिखेंगे नदी में बाढ़ आ गई थी। ओके, नेक्स्ट है देखो, समान अर्थ वाले शब्द मिलाइए। <clears throat> जिसका सेम अर्थ हो, जैसे अवश्य का जो मीनिंग है वो जरूर, यानी अवश्य को जरूर भी कहते हैं। समान अर्थ यानी एक जैसा अर्थ, जिन शब्दों का एक जैसा अर्थ हो उसे समान अर्थ कहते हैं। ठीक है, वो वाले शब्द मिलाने हैं। तो अवश्य और जरूर दोनों का एक ही अर्थ है। अब है दिया, दिया या दीपक, तो इसमें से आपने चुनकर उसको मिलाना है, तो आप ऐसे मिलाएंगे। ठीक है, दिया, दीपक। नेक्स्ट है आपका वर्षा। वर्षा यानी वर्षा क्या होती है? जैसे आ, पानी बरसता है बादलों से, ठीक है, तो बारिश, वर्षा को हम क्या कहते हैं? बारिश भी कहते हैं। तो आपने इसको पेंसिल से इस तरह से मिलाना है। नेक्स्ट है आपका पशु। पशु या जानवर दोनों एक ही बात है। ओके, नेक्स्ट है जल। जल या पानी एक ही बात है, तो हम इसको इस तरह से मिला देंगे। ओके, ये आपने मिलाना है। नेक्स्ट है आपका गलत शब्दों पर गोला लगाइए। ये आपको दो शब्द दिए हुए हैं, इनमें से जो गलत है उस पर आपने गलत गोला लगाना है। ठीक है, तो आपने चैप्टर में पढ़ा है, उसमें देखो ऋषि एक इस तरह से और ये ऋषि। तो ऋषि में ये जो ऋषि है ये गलत है, ऋषि इस तरह से लिखा जाता है, तो आप इसके ऊपर इस तरह से गोला लगाएंगे। नेक्स्ट है देखो इधर, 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 इन दोनों में से सही क्या है? इधर, ये सही है, तो जो गलत है उसके ऊपर आप क्या करेंगे? गोला लगाएंगे। नेक्स्ट है पशु, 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 तो बोलने में सेम आ रहा है लेकिन जो सही है वो ये है और जो गलत है ये, तो इसके ऊपर हम क्या करेंगे? इस तरह से गोला लगाएंगे, क्योंकि जो गलत शब्द है उसके ऊपर हमने गोला लगाना है। नेक्स्ट है वर्षा। देखो वर्षा भी सेम बोलने में वही आता है वर्षा, लेकिन ये सही है और ये क्या है? गलत है। ठीक है, नेक्स्ट है बाढ़। अब ये भी बाढ़, बाढ़, तो इसमें सही ये वाला है और ये गलत है, इसलिए इसके ऊपर क्या करेंगे? गोला लगाएंगे या सर्कल लगाएंगे। नेक्स्ट है पेड़, पेड़, तो ये जो है गलत है, ये करेक्ट है, ये राइट है पेड़, तो इसके ऊपर हम क्या करेंगे? गोला लगाएंगे। इस तरह से ये आपने एक्सरसाइज आपकी कंप्लीट हो जाती है। नेक्स्ट है आपका, तो बाढ़ में क्या क्या बह जाता है चित्र देखकर लिखिए। तो ये बेटा आपने खुद करना है। आपने देखो आप लिख सकते हो बाढ़ में क्या बह जाता है, पेड़ बह जाते हैं, मकान जो घर है वो बह जाते हैं, पशु बह जाते हैं, मनुष्य बह जाते हैं, तो बर्तन बह जाते हैं, बहुत सी चीजें हैं, वो आप कोई भी चार यहाँ पर लिखेंगे, ये आप अपने आप स्वयं करेंगे। अब आ गया पेड़ के भागों के नाम लिखिए। ये आपको पेड़ दिया हुआ है, इसके भाग देखो यहाँ ये जो जमीन के नीचे होता है ये वाला पार्ट, ये क्या होता है? जड़। तो आप यहाँ पर लिख दोगे जड़, ठीक है, इस तरह से। और ये हमारा क्या है? तना, यहाँ पर लिखोगे आप तना। फिर ये हमारी क्या होती है? ये पत्तियां जो ग्रीन ग्रीन आपको दिखाई दे रखी हैं, तो आप यहाँ पर लिखोगे पत्तियां, ठीक है। और ये आपको क्या दिखाई दे रहे हैं? फल, ओके। और बेटा एक पेड़ के जो भागों में से एक फूल भी होता है, तो आप फूल भी लिख सकते हो। और एक होती है शाखाएं, ये जो आपको दिखाई दे रही है ये वाली, ये ये क्या होती है? शाखा। ये इस जो ये तो बड़े वाला तना बोल देते हैं इसको, और इसको हम क्या बोलते हैं? शाखाएं। ये जो आगे जाती हैं जिसके ऊपर आगे और पत्तियां लगती हैं, फल लगते हैं, तो ये क्या होती है? शाखा। ओके, अब इसमें क्या है? सुलेख लिखना है। ये सबसे पहले आप इसके ऊपर ही लिखोगे इस तरह से, बिल्कुल जैसे ये लिखा हुआ है इसके ऊपर ही आपने लिखना है इस तरह से, पेड़ों। फिर ये है आपका क, क को ओ की मात्रा को। नेक्स्ट है आपका ब, चा, ओ, बचाओ, बचाओ। ये पूर्ण विराम। और इसे आपने नीचे भी लिखना है, पेड़ों को बचाओ। तो ये आपका जो चैप्टर है ये इसकी एक्सरसाइज कंप्लीट हो जाती है। ओके।